नमस्कार, सलाम। न्यूज़ क्लिक के इस खास कार्यक्रम चुनाव चक्र में आपका एक बार फिर स्वागत है। मैं हूं मुकुल सरल। गुजरात में चुनाव की तारीखें नजदीक आ गई हैं। आपको मालूम ही है कि 1 दिसंबर और 5 दिसंबर को वोट डाले जाएंगे। इसी बीच दिल्ली एमसीडी के चुनाव भी हैं, इसे भी विधानसभा की तर्ज पर लड़ा जा रहा है। यहाँ 4 दिसंबर को वोट डाले जाएंगे और गुजरात और हिमाचल की मतगणना से एक दिन पहले ही इसकी मतगणना हो जाएगी, यानी दिल्ली के रिजल्ट एक दिन पहले आ जाएंगे। तो सभी जगह गुजरात में और दिल्ली में चुनावी पारा इस इन सर्दियों में भी चढ़ा हुआ है। तो आज अब हम बात करेंगे इस चुनाव चक्र में दिल्ली एमसीडी और गुजरात की। दिल्ली की जानकारी देने के लिए मेरे साथ हैं मेरी साथी रिपोर्टर सोनिया यादव और गुजरात में हमारे साथ रहेंगे वरिष्ठ पत्रकार अनिल जैन। तो पहले चलते हैं गुजरात, वरिष्ठ पत्रकार अनिल जैन के पास। अनिल जी, न्यूज़ क्लिक में आपका बहुत स्वागत है। आप दिल्ली से गुजरात चुनाव का जायजा लेने पहुंचे हैं। आपने इस दौरान अहमदाबाद, गांधीनगर, मेहसाना, बनासकांठा, पाटन, इन सब इलाकों का दौरा किया है। मैं आपसे हार जीत पर किसी के सवाल नहीं करूंगा कि कौन पार्टी जीत रही है कौन हार रही है। मैं ये पूछूंगा कि सियासत कैसी चल रही है, उसके मुद्दे क्या हैं और खासतौर से सत्तारूढ़ पार्टी और विपक्ष जो है वो किन मुद्दों को लेकर चुनाव में सामने है।
मुकुल जी, चुनाव की जहां तक मुद्दों की बात है, गुजरात में चुनाव जैसा कोई माहौल अहमदाबाद से लेकर पाटन, मैंने एक हफ्ता करीब घूमा से घूम रहा हूं मैं, कहीं चुनाव का माहौल नहीं है, मतदाता बिल्कुल खामोश है। हाँ, अहमदाबाद जैसे और गांधीनगर जैसे बड़े शहरों में जो BJP का समर्थक तबका है, खास करके व्यापारी, वो जरूर BJP के पक्ष में बोल रहा है। अन्यथा बाकी ग्रामीण इलाकों में अगर जाएंगे उसके आगे तो मतदाता पूरी तरह खामोश है। मैंने 2017 का चुनाव भी गुजरात का कवर किया था, लेकिन वैसी खामोशी उस समय नहीं थी जैसी जिस तरह की इस समय अभी है। आ, और जहां तक मुद्दों की बात है चुनाव की, तो लोकल मुद्दे कहीं चुनाव में नहीं है। गुजरात में सड़क, बिजली, पानी और मोबाइल का नेटवर्क, ये तो आपको हर जगह मिलेगा और इसी को जो है वो शायद विकास कहते होंगे। लेकिन सरकारी स्कूल, सरकारी अस्पताल, उनकी हालत वैसी ही है जैसे मध्य प्रदेश, बिहार और उत्तर प्रदेश में सरकारी अस्पतालों और स्कूलों की, लेकिन वो कहीं चर्चा में नहीं है कि चुनाव की चर्चा में। और BJP गुजरात में 27 साल से सत्ता में है, और उनका दावा है कि प्रधानमंत्री मोदी ने जैसा नारा दिया है कि मैंने गुजरात बनाया, लेकिन इसकी गुजरात में सत्ताईस सालों में उन्होंने क्या काम किया इसकी चर्चा जो है BJP नहीं कर रही है चुनाव में। BJP चर्चा कर रही है पाकिस्तान की, आफ्ताब की, मजार तोड़े जाने की और दाऊद इब्राहिम की, जैसा कि परंपरागत रूप से हर चुनाव में।
मतलब वही जो जो उनका हमेशा हर जगह रहता है, हिंदू मुस्लिम।
हाँ, अभी भी वही हो रहा है। तो Amit shah कह रहे हैं कि हमने मजार तोड़ी है बेट द्वारका क्षेत्र में, हम आगे भी मजारें तोड़ेंगे।
बनाएंगे क्या ये नहीं बता रहे।
हाँ, अभी कल जो सेना अध्यक्ष उत्तरी कमान के कमांडर सेना अध्यक्ष का सेना अधिकारी का बयान आया है पीएको के लेकर, उसका भी चुनावी इस्तेमाल हो रहा है खुलकर।
<laughs>
एक किसी एजेंसी पर
लेकिन अपने अपना रिपोर्ट कार्ड BJP नहीं दे रही कि उसने दरअसल इन 27 सालों में जमीन पर क्या किया।
नहीं, बिल्कुल वो सिर्फ बांटने वाले जो मुद्दे हैं, ध्रुवीकरण पैदा करने वाले, जैसो कि हर चुनाव में होता है। जैसे 2007 के चुनाव में narendra modi ने उस समय के तत्कालीन राष्ट्रपति जनरल मुशर्रफ और Congress दोनों को एक तराजू में रखते हुए माहौल ऐसा बना दिया था कि जैसे भारत चुनाव नहीं, भारत पाकिस्तान का युद्ध हो रहा है। उसके बाद 2012 का चुनाव में भी वो पाकिस्तान को लेकर आए,
तो क्या ये समझा जाए कि उनके पास गिनाने के लिए बहुत कुछ है नहीं? विकास जो असल में विकास होता है वो भले ही वाइब्रेंट गुजरात और Gujarat मॉडल पूरे देश में बेचते फिरे, लेकिन गुजरात के भीतर उनके पास गिनाने के लिए कोई काम नहीं,
कुछ नहीं। जैसा पिछले 2017 के चुनाव में उन्होंने वही कार्ड खेला था कि अगर Congress जीत गई तो मियां अहमद पटेल मुख्यमंत्री बनेंगे और उनको मुख्यमंत्री बनने की साजिश पाकिस्तान के राजदूत के साथ मिलकर जो है वो बनाई गई है। उसके बाद बाद में संसद में माफी मांगी अरुण जेटली ने, लेकिन जो होना था वो तो चुनाव के दौरान वो जो चाहते थे वो हो गया।
जी जी। अच्छा, BJP की बात रोक के मैं पूछूं कि विपक्ष किन मुद्दों को लेकर आगे बढ़ रहा है, खासतौर से Congress और फिर Aam Aadmi Party?
विपक्ष जहां तक Congress की बात है, उनके चुनाव में जो है वो महंगाई का एक मुद्दा है और गुजरात के विकास का मुद्दा, लेकिन वो अमूर्त मुद्दा है, वो अरे स्पेसिफिक रेखांकित नहीं कर रहे हैं कि विकास किन क्षेत्रों में होना चाहिए। बस वो ये कि गुजरात में विकास नहीं हुआ और महंगाई बहुत। आम आदमी,
लेकिन उन्होंने कई वचन दिए हैं लोगों को कि हमारे इतने दस वचन ये रहेंगे, हम इन्हें पूरा करेंगे, बेरोजगारी भत्ता देंगे, नौकरी देंगे,
हाँ, उन्होंने किसानों की कर्ज माफी की बात की है, फ्री बिजली देने की बात की है Congress ने,
गैस के दाम घटाने की बात की है वहां, गैस सिलेंडर।
गैस के दाम घटाने की बात भी की है उन उनके अपने संकल्प पत्र में।
और जहां तक आपने Aam Aadmi Party का कहा, तो Aam Aadmi Party शुरू में ऐसा लग रहा था, और जो पारंपरिक मीडिया है वो भी ये प्रस्तुत कर रहा था कि बिहार में मुकाबला Aam Aadmi Party और भारतीय जनता पार्टी के बीच में, और Congress जो है वो हाशिए पर चली गई। लेकिन पिछले पांच छह दिन से जो है वो पारंपरिक मीडिया का टोन भी बदला है और BJP का नेता भी कहने लगे कि हमारा Aam Aadmi Party अब कहीं मुकाबले में नहीं है और हमारा मुकाबला Congress.
तो ये तो हुई पार्टियों की बात। अब अगर मैं जनता की बात करूं, जनता आप कह रहे हैं वैसे खामोश है बहुत जगह, लेकिन ये खामोशी भी कुछ संकेत दे रही होगी। जनता के मुद्दे वो क्या चाहती है, किन चीजों पर काम चाहती है, किन चीजों से वो खफा है, किन चीजों को लेकर उत्साहित है, जनता के मुद्दे क्या हैं?
जनता, मैंने कहा ना कि जनता बिल्कुल खामोश है, वो कोई कोई शिकायत भी नहीं कर रही है। वो कह रही है कि हाँ महंगाई को लेकर जरूर जो है वो, जिससे ही बात करो महंगाई की चर्चा जरूर करेगा वो, लेकिन चुनाव को लेकर उसका रुझान वो नहीं बताएगा। वो कहेंगे सारी पार्टियां एक जैसी।
ये तो चलिए जनता की समझदारी है कि वो पहले अपना वोट नहीं खोल रही है किसी के लिए भी, पर एक आपको किस तरह, जैसे आपने कहा कि ये चीजें कुछ तो हैं, सड़क, मोबाइल, लेकिन जो अस्पतालों और उनका, तो उनके बारे में कुछ और बताइए, स्कूलों के और अस्पतालों के बारे में।
अस्पतालों में यह है कि अस्पताल बने हुए हैं लेकिन वहाँ डॉक्टर नहीं है, वहाँ नर्सिंग स्टाफ स्टाफ है, वही जो है वो मरीज पेशेंट को देखता है और वही दवा लिख देता। दवा सर, सरकारी हॉस्पिटल से नहीं मिलती, वहाँ दवा उपलब्ध नहीं है। स्कूलों में भी यही स्थिति, वहाँ पढ़ाने वाले शिक्षक नहीं है, बच्चे जाते हैं बैठ के घर आ जाते हैं।
तो देखिए अब चुनाव किस तरफ जाता है।
आ,
हमने अभी कल रिपोर्ट भी छापी राजकोट के एम्स को लेकर, जिसके लिए एक बड़ा वो किया गया। नड्डा जी ने भी कहा कि हमने ये एम्स बना लिया और ये, और उसमें भी जो है कि स्टाफ ही नहीं है, डॉक्टर नहीं है, पढ़ाने वाले शिक्षक नहीं है, जो पूरा एम्स के लिए होता है, वो नब्बे परसेंट जो है जगह खाली है वहां पर। तो कुल मिलाकर अब एक आखिरी टिप्पणी आपसे कि गुजरात चुनाव आप किस तरफ जाता हुआ देख रहे हैं?
मुझे दो, 2017 जैसा ब, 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 लग रहा है कि जो स्थिति 2017 में बनी थी कमोबेश वही स्थिति रहेगी।
चलिए, अगर हिंदू-मुस्लिम मसला ज्यादा काम ना करे उन लोगों का, तो सत्ता से सवाल पूछ सकती है जनता।
हाँ।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें समय दिया, धन्यवाद।
हाँ।
अब बात करते हैं साथी रिपोर्टर सोनिया से। सोनिया, आप दिल्ली एमसीडी के चुनाव देख रही हैं, आप अलग-अलग इलाकों में जा रही हैं, आप यमुना खादर गईं, आपने कूड़े का पहाड़ भी देख कर आई, सब समस्याएं भी लोगों से बात कर रही हैं आप।
तो सबसे पहले यमुना खादर की आपकी रिपोर्ट का एक छोटा सा हिस्सा मैं अपने दर्शकों को दिखा देता हूं, फिर आपसे बात करता हूं।
यहाँ पर नहीं मुझे अब से बहुत ज़्यादा परेशानी हुई। जैसे दो बार पानी आ गया यहाँ, तो पानी आने से एक बार सामान ले गए, दोबारा फिर लेके आए। खाने को भी बहुत हिसाब से अपना गुजारा कर रहे हैं हम लोग। अब ठंड पड़ गई, अब ठंड में गर्म कपड़े भी चाहिए हमारे लिए और रहने को भी चाहिए। बाढ़ आने से हमारे तो बहुत बड़ी दिक्कत बन जाती है यहाँ आने।
हम पंद्रह अगस्त को अपनी आज़ादी का पचहत्तरवां वार्षिक महोत्सव मना रहे थे, लेकिन ये लोग तेरह अगस्त को बाढ़ आई हुई थी तो सब लोग टेंटों में मतलब रोड पे ये थे और दोबारा से तेईस सितंबर को बाढ़ जब आई तो ये फिर से पच्चीस सितंबर को दोबारा से ये फिर रोड पर पहुंच गए। तो ये किस हालातों में रह कर के ये अपना जीवन यापन कर रहे हैं।
और यहाँ यमुना खादर जहाँ मैं रहती हूँ वहाँ बहुत सारी परेशानियाँ हैं, जैसे पानी की समस्या बहुत है यहाँ पे, बिजली भी नहीं है, रात में पढ़ने में बहुत दिक्कत होती है क्योंकि मच्छर बहुत ज़्यादा है ना और लाइट भी नहीं है उसकी वजह से। तो बहुत समस्याओं में बच्चे यहाँ पढ़ते हैं, मतलब दिन में पढ़ना पड़ता है, घर फिर खेत में भी काम करना पड़ता है क्योंकि मम्मी पापा की हेल्प भी करवानी होती है।
मुझे यहाँ बारह साल रहते हो गए हैं, ठीक है। और खेती किसानी काम है और समस्या तो बहुत ज़्यादा है। कभी खाद नहीं मिलती, कभी बीज नहीं मिलता है, कभी दवाई टाइम नहीं मिल पाती है और यहाँ मच्छर भी शाम को बहुत लगते हैं। बच्चे यहाँ से पढ़ने स्कूल जाते हैं दो किलोमीटर दूरी पर, जाने आने में कभी कभी लेट भी हो जाते हैं, ठीक है। और जो है साफ़ सफाई भी कम है, गंदगी ज़्यादा है आसपास और झुग्गी झोपड़ी में रहते हैं। यहाँ का मकान नहीं, लाइट भी नहीं व्यवस्था। शाम को दिया जला के अपनी खाना पीना बनाते हैं, खाते हैं।
तो हमने जनता से, यमुना खादर के लोगों से उनकी बातें सुनी, उनकी समस्याएं सुनी। ये एक छोटा सा हिस्सा हमने दिखाया, लेकिन आप वहाँ गई, बहुत सारे लोगों से आपने बातचीत की, खुद देखा उस जगह को, तो आपका क्या अनुभव है जरा हमारे दर्शकों को बताइए।
जी, सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगी कि जैसे ही हम मयूर विहार फ़ेज़ वन से यमुना खादर की ओर आगे बढ़ते हैं, हम लगभग 40-50 साल पीछे चले जाते हैं। और जो ये दूरी है, तकरीबन संसद भवन से केवल 10 किलोमीटर की दूरी है, तो जो ये दूरी है वाकई दिल्ली दूर लगने लगती है। वो सिर्फ डिस्टेंस की दूरी नहीं है, वो तरक्की की दूरी है, वो विकास की दूरी है। जब हमने वहाँ लोगों से बात की तो आज भी उनके वो बेसिक मुद्दे हैं कि पानी नहीं है, बिजली नहीं है, सड़क टूटी हुई है, स्कूल नहीं है, इवन वहाँ पे आपको कोई सरकारी अस्पताल, कोई डिस्पेंसरी नहीं दिखाई देती है। दूर दूर तक लोग जैसे तैसे अस्थायी टेंट कह लें या अपना जुगाड़ तरीके से जो झुग्गी झोपड़ी कह लें, वैसे बनाकर रह रहे हैं।
मतलब राजधानी में वो रह रहे हैं, तीन तीन सरकारें यहाँ हैं, दिल्ली केंद्र सरकार है, विधानसभा में kejriwal की सरकार है, एमसीडी में BJP की सरकार है इतने सालों से, और वो लोग लगभग बेसहारा उस तरह, वोटर तो है ना वो।
जी। जी। जी बिल्कुल वोटर हैं। और यही हैरानी की बात है कि जो पूरे देश में BJP है वो विकास का ढोल पीटती है, वहाँ जाकर BJP भी वही सड़क पानी के मुद्दे गिना रही है जिसके लिए वो कहीं ना कहीं खुद जिम्मेदार है।
खुद जिम्मेदार है। तो वोटर है, वोट वोटर कार्ड है उनके पास, राशन कार्ड भी होंगे।
जी।
वहाँ जो ये एक आ, क्योंकि बड़ी स्कीम कही जाती है उज्ज्वला, वो कि उससे महिलाओं को बड़ा बड़ा फ़ायदा मिला, वो उज्ज्वला इस राजधानी में भी सब लोगों तक पहुँच पाई, गरीबों तक या नहीं?
जी। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। जब हम यमुना खादर में गए तो हमने देखा कि आज भी वहाँ पे हमने अपनी रिपोर्ट में भी दिखाया कि औरतें जो हैं वो चूल्हा ही यूज़ कर रही हैं, मिट्टी का चूल्हा यूज़ कर रही हैं, उज्ज्वला नहीं है वहाँ, वहाँ लोग खुले में शौच को मज-, मजबूर हैं एक तरीके से, तो ओडीएफ फ्री जी जी, वो वहाँ पे बिल्कुल भी आपको कहीं दिखाई नहीं देता।
हाँ, शौचालय का जो इतना ढिंढोरा है कि
जो सबसे बेसिक चीज़ है कि पानी, वो वहाँ पानी नहीं पहुँच रहा, टैंकर से पानी पहुँचता है। आज भी वो लंबी लंबी औरतें लाइनों में लगा लगकर पानी भरती हैं, और उसमें भी कहीं ना कहीं दिल्ली सरकार तो जिम्मेदार है ही, एमसीडी जो है वो कहीं उनके काम में अलग अड़ंगा डाले हुए। जब आ, हमने वहाँ पे प्रत्याशियों से भी बात की, BJP के प्रत्याशी से बात की, आम आदमी के प्रत्याशी से बात की, तो उनका एक ही जवाब है कि जी हमें दिल्ली सरकार नहीं करने दे रही, और उनका कहना है कि हमें केंद्र की BJP सरकार नहीं करने दे रही।
जब जिसे करना होता है वो तमाम रुकावटों के बावजूद कर लेता है, जो करना होता है वो वो सब काम करते ही हैं।
जी जी, जब वही सवाल हमने BJP के प्रत्याशी से पूछा कि आप जो ये सड़क, पानी, बिजली का जो मुद्दा कह रही हैं कि हम हमारी सरकार बनती है फिर से तो हम करेंगे, आपने पंद्रह सालों में क्यों नहीं किया जब आपकी ही सरकार थी?
जी।
तो उनका एक ही जवाब है कि kejriwal जी ने करने नहीं दिया और अब हम कर लेंगे।
<laughs>
तो मुझे समझ नहीं आता कि अब कैसे कर लेंगी जो वो पंद्रह सालों में नहीं कर पाई।
हाँ, kejriwal तो अभी आठ साल से यहाँ हैं।
जी जी।
और इसमें मतलब मैं ये मान के चलूँ, मैंने क्योंकि आपसे भी बात की और भी अपने साथी रिपोर्टरों से लगातार मैं बात कर रहा हूँ कि यमुना खादर ये एक उदाहरण की तरह, एक सैंपल की तरह लिया जा सकता है। दिल्ली के बहुत इलाके जो ग्रामीण इलाके थोड़े से आते हैं और भी जिसमें बाहर के लोग ज़्यादातर यूपी, बिहार, इस सब, ये सब जो इलाके हैं सब बहुत काफ़ी समस्याग्रस्त हैं, इनकी तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं दिया जा रहा।
जी।
लगभग एक जैसी स्थितियां हैं।
जी, ये समझना बहुत ज़रूरी है कि दिल्ली का जो इस बार का एमसीडी चुनाव है उसमें जो पॉश एरिया के मुद्दे हैं वो अलग हैं। वहाँ ज़रूर आप जो है वो कूड़े का मुद्दा उठा रही है या BJP जो है प्रदूषण का मुद्दा उठा रही है, लेकिन दूसरा जो झुग्गी झोपड़ी वाले इलाके हैं उनके अपने बेसिक मुद्दे हैं।
जी, झुग्गी झोपड़ी है, बारह बारह बाईस बाईस गज के मकान है, छोटे से दड़बे नुमा।
जी जी, तंग गलियां हैं, पानी निकलने की व्यवस्था नहीं है, सड़क तो भूल जाइए, शौचालय भूल जाइए, उनको ये नहीं पता कि हमारी झुग्गी कब टूट जाएगी।
जी
ऐसे बड़ा शोर हुआ कि जहाँ झुग्गी वहीं मकान, लेकिन उन लोगों को यही नहीं पता कि भैया हम आज यहाँ हैं, कल रहेंगे भी कि नहीं रहेंगे।
जी, तो वहाँ वो बाढ़ उन्हें लग कर देती है, कहीं वो बुलडोज़र भेज देते हैं, तो जहाँ झुग्गी जहाँ मकान का तो नारा खैर।
जी।
और आपने अभी कूड़े की बात की कि कूड़े का भी एक मुद्दा है, पौश एरिया में भी है और वैसे भी उसे एक चुनावी मुद्दा बनाने जा रही, बना लिया है Aam Aadmi Party ने।
जी। जी। जी।
कूड़े का पहाड़, दो आप गए लैंडफिल इलाके में, ओखला में और भलसवा में भी आपके साथी, तो कूड़े के पहाड़ की स्थिति क्या है और उसके निस्तारण के लिए जो दावे और जो हकीकत है उसके बारे में बताइए।
सबसे पहले तो ये समझना होगा कि जो कूड़े का पहाड़ का जो मेन मुद्दा है वो कहीं ना कहीं आने वाले दिनों में तो नहीं सॉल्व होने जा रहा। जो तमाम पार्टियां दावा कर रही हैं, जैसे BJP कह रही है कि हम आगे, ओखला में मैं गई, वहां BJP के पूर्व एक पदाधिकारी ने हमसे कहा कि हम आगे 18 महीनों में, उन्होंने बाकायदा अपने संकल्प पत्र में भी कहा है कि हम 18 महीने में इसे खत्म कर देंगे, लेकिन वो कैसे करेंगे इसका उनके पास कोई प्लान नहीं है जी। और चुनाव के ठीक थोड़े दिनों पहले ही अभी उन्होंने वेस्ट मैनेजमेंट प्रोजेक्ट लगाया है, तो आप 15 साल से क्या कर रहे हैं? सबसे बड़ा सवाल, आप 15 साल से क्या कर रहे हैं? वहाँ लोगों को तमाम बीमारियाँ होती हैं, बारिश में स्पेशली वहाँ पे लोगों का जीना मुहाल हो रखा है। वैसे भी आप चले जाएं तो आप महसूस करेंगे कि बदबू इतनी है कि आप 5 से 10 मिनट वहाँ खड़े नहीं हो सकते।
वहाँ लोग रह रहे हैं आसपास।
वहाँ लोग रह रहे हैं और कम संख्या में नहीं रह रहे, हजारों की संख्या में लोग रह रहे हैं। झुग्गी झोपड़ी वाले इलाके भी हैं उसमें, उसमें पॉश एरिया भी हैं, बड़े-बड़े लोगों के घर भी हैं, लेकिन वही है सड़क पे जाम लगा रहता है, आपका पानी प्रदूषित है, इतनी सारी उसको लेकर याचिकाएं दाखिल हो चुकी हैं, सब कुछ हो चुका है, लेकिन उसका कोई समाधान नियर अबाउट भविष्य में तो नहीं दिखता है।
तो सोनिया, ये समझा जाए कि चाहे वो यमुना खादर के लोग हों, चाहे ओखला लैंडफिल के लोग हों, चाहे वो भलसवा लैंडफिल के लोग हों या और दूसरी बस्तियां हैं, तमाम बस्तियां हैं जो जिनमें दलित, अल्पसंख्यक या प्रवासी लोग रह रहे हैं, और वो तमाम लोग जो दिल्ली के वोटर हैं, अब सालों साल से रह रहे हैं, कई कई पीढ़ियां रह रही हैं इस तरह की, तो उनकी जो बुनियादी समस्याएं वो बिल्कुल एक दूर दराज गांव किसी देश के उसकी स्थितियां लगभग वो यहाँ भी देखने को मिलती हैं।
जी।
सड़क, बिजली, पानी, साफ पानी पीने का, मतलब ये सब भी उपलब्ध नहीं है।
जी, आप कह सकते हैं कि दिल्ली के कुछ इलाकों को छोड़ दें जिन्हें हम पॉश कह लें या एलीट क्लास का इलाका कह लें, जहां बड़े घर हैं या मध्यम वर्ग के लोग भी रह रहे हैं, रोज कमाने खाने वाले, वो बात उनकी पूरी ही बात अलग है। और जो झुग्गी झोपड़ी में जो हमारे लिए ही कहीं ना कहीं खेती बाड़ी का काम करते हैं, दिहाड़ी मजदूरी का काम करते हैं, उनके लिए आज भी दिल्ली जो है वो उनके लिए बस एक है कि हाँ दिल्ली कोई जगह है जहाँ पर हमें हमें सारी सुविधाएं मिल सकती हैं, लेकिन वो खुद दिल्ली में रह रहे हैं, उनको ये नहीं पता है। कई लोगों ने तो हमसे ये कहा, खुद कहा कि अच्छा आप दिल्ली से आए हैं, मतलब उनको लगता है कि ये कहीं और से आए।
मतलब दो दिल्ली हैं, एक तो राजधानी दिल्ली, लुटियन जोन और ये सब, और एक बिल्कुल जिसकी दुर्दशा हुई हुई है।
जी। जी। और मैं यहाँ एक और बात कहना चाहूँगी कि उनके लिए एमसीडी चुनाव में कोई चुनाव जैसी बात ही नहीं है। वो इतने ज़्यादा हतोत्साहित हैं अपनी परेशानियों से, इतने ज़्यादा परेशान हैं, मतलब कहीं ना कहीं पॉलिटिकल पार्टी वाले सिर्फ उनसे जो है इन चुनावों के दौरान मिलने आते हैं। एक ये भी सच्चाई है। उन्होंने हमें साफ-साफ कहा कि ऐसे कोई नहीं आता है, बस चुनाव के समय आते हैं।
हाँ, लोगों की समस्या है तो चाहे वो एमसीडी का चुनाव हो, चाहे विधानसभा का, लोकसभा का, लगभग जो महंगाई है वो हर उसमें उन्हें बेरोजगारी, महंगाई और फिर ये सड़क, बिजली, पानी जो भी हल कर दे वो तो उसे वोट देने के लिए तैयार हैं।
हम्म। जी।
लेकिन बस यही है कि नेता लोग वादे करते हैं और फिर
उनको यही लगता है कि जो भी ये बोल ले होना कुछ नहीं है। वो इतने हतोत्साहित हैं कि उनको लगता है कि कोई भी सरकार आ जाए हमारा तो कुछ नहीं होना। तो मैं यही कहूँगी कि झुग्गी झोपड़ी वाले जो मुद्दे हैं वो आज भी वही है कि हमारे पास रोटी नहीं है, हमारे पास मकान नहीं है, हमारे पास सड़क नहीं है, जो बेसिक नेसेसिटी है पानी, साफ पानी नहीं है हमारे पास।
तो सोनिया आप देखते हैं अब इन लोगों को भी आ, कुछ फैसले तो लेने होंगे कि किसे वो आ, अपना प्रतिनिधि चुनना चाहते हैं और इसमें उन्हें मुखर होकर बोलना भी चाहिए जनता को, और हम जनता की तरफ से रिपोर्ट हमेशा करते रहें।
और
कुछ और कहना चाहते थे?
जी, जी, वो लोग ऐसा नहीं है कि मुखर नहीं हैं, वो बोलते हैं। वो उन्होंने मीडिया के सामने खुल के अ, सिर्फ हमारे सामने नहीं, कई लोगों के सामने वो खुलकर बोल रहे हैं कि ये लोग जो नेता लोग हैं या जो वोट मांगने आते हैं वो आते हैं ही, आते ही तब हैं इ- जब उनका चुनाव होता है, इसके अलावा वो कभी नहीं आते हैं। और स्कूल जो यहाँ पे हम एक बेसिक मुद्दा शायद और है, शिक्षा का मुद्दा है, जो विधानसभा में तो बहुत जोर शोर से सुनाई दिया था, लेकिन एमसीडी चुनाव में कहीं दबता जा रहा है।
जी।
तो शिक्षा का मुद्दा है, तो मैं यहाँ पर बता दूं कि आज ही मैं सुबह गई थी रिपोर्टिंग के लिए, तो मुझे बड़े ही एक हैरानी सी अ, बात समझ में आई कि ऑफ द रिकॉर्ड हमें लोगों ने बताया कि एमसीडी के जो स्कूल हैं वो एक दो महीने में तकरीबन उनकी दशा जो है वो बदल दी गई है, ठीक चुनावों से पहले। तो एक तो लोगों को ये समझना यहाँ पे बहुत ज़रूरी है कि जो चुनाव के समय रिपोर्टिंग होती है, जो इस समय स्कूलों की दशा दिख रही है, वो वास्तविक में वैसी नहीं है, कहीं ना कहीं।
जी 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 वही जैसे आपने कहा कि अभी उन्होंने सब वादे कर दिए, आप कूड़ा मैनेजमेंट भी शुरू कर दिया ये सब, लेकिन वो चुनाव के बाद कितने कायम रहते हैं और अगले चुनाव से पहले तक कितना उस पर काम होता है, ये जनता को वैसे जवाब लेना होगा और जनता की तरफ से हम आप आ, हमेशा खड़े ही हैं।
जी। जी। जी।
तो मैं यही आ, अपने दर्शकों से कहना चाहूँगा कि जनता के मुद्दे उठाने के लिए आप न्यूज़ क्लिक की पत्रकारिता को समर्थन दीजिए, हमें सब्सक्राइब कीजिए, हमारा हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट पढ़िए, पढ़ाइए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह हमारे साथ बने रहिए। फिलहाल शुक्रिया, धन्यवाद।